दोस्तों, क्या आपका भी फ़ोन स्लो चार्ज होता है? जीरो से हंड्रेड परसेंट चार्ज होने के लिए तीन से चार घंटा या फिर उससे ज़्यादा समय लग जाता है। तो आज का ये वीडियो दोस्तों स्पेशली आपके लिए है, क्योंकि आज मैं आपको स्पेशल सेटिंग्स के बारे में बताने वाला हूं जिसका नाम है developer option. अब इस सेटिंग के बारे में काफ़ी लोगों को पता होगा, लेकिन मैं आपको बता दूं कि इस सेटिंग के अंदर इतने सारे हिडन सेटिंग्स छुपे हुए हैं जिसे अगर आप ऑन कर लोगे तो आपका जो तीन से चार घंटा फुल चार्ज होने में लगता होगा ना, तो फिर आपका 30 से 40 मिनट के अंदर में फुल चार्ज हो जाएगा, जीरो से 100 परसेंट जो है 30 से 40 मिनट में। तो अगर आप जानना चाहते हो इन सभी सेटिंग्स के बारे में तो इस वीडियो को लास्ट तक देखो बिना स्किप किए हुए, और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट सेक्शन में नाइस, ऑसम या फिर अपना नाम भी आप लिख सकते हो। तो अब चलिए मैं आपको बता देता हूं developer option के अंदर का Hidden Settings के बारे में। तो उसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आप अपने फोन में सेटिंग्स को ओपन कर लेना, then यहां पर आपको आ जाना है developer option में। अब जिसके फोन में Developer Option Enable है उसके लिए तो काफी अच्छा है, लेकिन जिसके फोन में Developer Option Enable नहीं है और करने नहीं आता है तो उन्हें मैं बता देता हूं कि कैसे करना है। सबसे पहले आपको आना है अबाउट फोन में और उसके बाद यहां पर सॉफ्टवेयर इंफॉर्मेशन पर आ जाना है और ये जो बिल्ड नंबर है इस पर आपको लगातार क्लिक करना है, तो आपके फोन में Developer Option Enable हो जाएगा। ठीक है, ये जो सेटिंग आप देख रहे हो ये एनेबल हो जाएगा। तो अब आपको क्या करना है, चलिए मैं आपको बता देता हूं फर्स्ट सेटिंग के बारे में। तो यहां पर दोस्तों जो फर्स्ट सेटिंग है वो आपको ऊपर में ही मिल जाएगा। ठीक है, अगर आपके पास वीवो का फोन है, ओप्पो का फोन है, एमआई का फोन है, वन प्लस का है, तो सभी फोन में developer option के अंदर सेम सेटिंग होता है। ठीक है, कुछ जगह चेंज हो सकता है लेकिन सेटिंग आपको सेम मिलेगा। तो यहां पर सबसे पहला जो सेटिंग आपको करना है वो है ऑटो अपडेट सिस्टम। अब जैसे कि दोस्तों क्या होता है कि हमारे फोन का जो है वो अपडेट आते रहता है, ठीक है, सिस्टम अपडेट। तो हमारा फोन क्या करता है कि उस अपडेट को ऑटोमेटिक अपडेट कर देता है, हमारे फोन को पूरा अपडेट कर देगा। ठीक है, जिसके बाद क्या होगा कि अगर हमारे फोन के लिए वो अपडेट सूटेबल नहीं रहेगा तो हमारा जो फोन है वो स्लो चार्ज होने लगेगा, या फिर डेटा जल्दी जल्दी खत्म होगा, या फिर बैटरी ड्रेन होने लगेगा जल्दी जल्दी। तो ये सारे प्रॉब्लम आपको फेस करने के लिए मिलने लगते हैं। तो आपको क्या करना है, ऑटो अपडेट सिस्टम को यहां से बंद कर देना है। जैसे ही आप इसे यहां से बंद करोगे तो आगे से कोई भी अपडेट आएगा तो आपको सबसे पहले बताएगा कि हाँ इसका अपडेट आया है, क्या इसे आप अपडेट करना चाहते हो या फिर नहीं, तो आपसे पूछेगा उसके बाद। ठीक है, तो ये सेटिंग आप जरूर बंद कर देना।
अब यहाँ पर अगला जो सेटिंग आपको करना है, आपको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है, ठीक है। ये सेकेंड सेटिंग है दोस्तों, यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करेंगे और इसी के अंदर आपको वो सेटिंग मिलता है दोस्तों, ठीक है। यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करेंगे और आपको वो सेटिंग कर देना है इसके अंदर। यहाँ पर आपको देख सकते हैं, यहाँ पर ये आपको सेटिंग करना है, मोबाइल डेटा ऑलवेज एक्टिव। ये हमारे फ़ोन को फास्ट चार्ज करने में काफ़ी ज़्यादा रुकावट लाता है। आखिर क्यों? जैसे कि दोस्तों अगर हम यहाँ से अपना डेटा बंद भी कर देंगे, लेकिन हमारे बैकग्राउंड में, हमारे फ़ोन के बैकग्राउंड में डेटा हमारा एक्टिव रहता है। जैसा कि यहाँ पर क्लियर आप देख सकते हो, mobile data always active, always active मतलब हमेशा ये एक्टिव रहता है, ठीक है। आपके फ़ोन में क्या इंटरनेट पर हो रहा है, क्या आप बात कर रहे हो, सारा कुछ यहाँ पर सुनता है, ठीक है। जैसे कि आपने कभी गौर किया होगा कि आप जो बात करते हो वही चीज का आपके सामने ऐड दिखाने लगता है। तो क्यों? आखिर हमारा डेटा ऑन है तभी तो हमारा डेटा ऑन ऑलवेज रहता है, हमेशा डेटा ऑन रहता है। इसी वजह से हमारा जो गूगल है वो सारे बातें हमारा सुनते रहता है और उसके बाद उसी तरह का ऐड हमारे सामने लाकर रख देता है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, मोबाइल डेटा ऑलवेज एक्टिव को यहाँ से बंद कर देना है। जिसके बाद क्या होगा कि आपका जो फोन है वो बिल्कुल फास्ट चार्ज होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। ये आपको सेकेंड सेटिंग कर लेना है। अब यहां पर मैं आपको बता देता हूं थर्ड सेटिंग के बारे में। तो थर्ड सेटिंग दोस्तों यहां पर यह है वाईफाई स्कैन थ्रॉटलिंग, ठीक है। ये आपको सेटिंग ऑन करना है और ये सेटिंग आपके फोन को फास्ट चार्ज करने में काफी ज्यादा मदद करेगा। आखिर क्यों? यहां पर क्लियर लिखा हुआ है reduce battery drain and improve network performance, ठीक है। जैसे कि अगर आपका बैटरी काफी जल्दी जल्दी खत्म हो जाता है तो उसे भी ये बचाएगा, उसे भी ड्रेन होने से बचाएगा। साथ ही साथ आपका जो फोन काफी देरी से चार्ज होता है उसमें भी इंप्रूवमेंट लाएगा और साथ ही साथ आपके नेटवर्क परफॉर्मेंस में भी इंप्रूवमेंट लाएगा, ठीक है। समझ रहे हो? अगर आपका नेटवर्क ज्यादा मतलब कि वीक रहता है तो उसमें भी इंप्रूवमेंट लाएगा और फास्ट चार्ज नहीं होता है उसमें भी इंप्रूवमेंट। तो आपको क्या करना है, वाईफाई स्कैन थ्रॉटलिंग पर आपको इसे ऑन कर देना है। जैसे आप इसे ऑन करोगे आप देखोगे कि आपका जो फोन है वो फास्ट चार्ज होना शुरू कर देगा, ठीक है। अब यहां पर मैं आपको बताता हूं फोर्थ सेटिंग। फोर्थ सेटिंग बहुत ज्यादा स्पेशल है और ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं यहां पर मैं आपको दिखाता हूं। आपको आ जाना है नीचे, ठीक है, इसी के अंदर आपको नीचे आना है, ठीक है। यहां पर आपको मिल जाता है, जैसा कि आप लोग देख सकते हो, background process limit. Background process limit इतना कमाल का सेटिंग है दोस्तों, जिससे कि आप जितना भी सेटिंग किए हो ना उसके बराबर अकेला इस सेटिंग को कर दोगे ना तो आपका फोन बिल्कुल फास्ट चार्ज होने लगेगा। अब जैसे कि आपके फोन में ये सेटिंग थोड़ा सा गड़बड़ रहता है, जो कि रहता है स्टैंडर्ड लिमिट पर, तो स्टैंडर्ड लिमिट पर अगर है तो समझ लो कि आपका बैटरी भी काफी जल्दी जल्दी ड्रेन होगा और आपके फोन को फास्ट चार्ज करने में ये काफी ज्यादा रोकता है। तो स्टैंडर्ड लिमिट आखिर क्या करता है, आपके फोन में जितने भी एप्लीकेशन ऑन है, जैसे कि मान लीजिए कि अगर मैं इस एप्लीकेशन को यूज कर रहा हूं तो यहां पर सेटिंग अभी मैं यूज नहीं कर रहा हूं, यूट्यूब को यूज कर रहा हूं, लेकिन यहां पर बैकग्राउंड में सेटिंग भी काम कर रहा है। अगर मैं और भी एप्लीकेशन यहाँ पर ऑन कर दूंगा, जैसे कि यहाँ पर मैं जो है वो गैलरी को ओपन कर लेता हूं, ठीक है, उसके बाद यहाँ पर मैं सैमसंग नोट्स को जो है वो ओपन कर लेता हूं। तो अगर मैं यहाँ पर मान लीजिए कि यूट्यूब को या फिर गैलरी को किसी भी एप्लीकेशन को मैं यूज कर रहा हूं तो यहां पर सभी एप्लीकेशन बैकग्राउंड में चल रहा है, ये सारा एप्लीकेशन चल रहा है। अगर मान लीजिए कि मैं ऐसे बंद कर कर और अपने फोन को चार्ज में लगा दिया, अपने फोन को इस तरह से रख कर चार्ज में लगा दिया, फिर भी हमारे फोन के बैकग्राउंड में वो सारा एप्लीकेशन चल रहा है, जिसके बाद क्या होता है कि आपके फोन को फास्ट चार्ज करने में काफी ज्यादा रुकावट आती है, ठीक है। तो आपको इसके अंदर आपको क्या सेटिंग करना है जिससे कि आपका फोन फास्ट चार्ज होने लगे, तो वो मैं आपको बता देता हूं क्या करना होगा आपको। आपको आना है इसी के अंदर और आपको कर देना है एट मोस्ट वन प्रोसेस आपको कर देना है। अगर आप ये सेटिंग कर दोगे नो बैकग्राउंड प्रोसेस तो आप ये बहुत ज़्यादा बेटर है। अगर आप ये कर दोगे नो बैकग्राउंड प्रोसेस तो अब आप अपने फ़ोन को जितना भी मतलब कि एप्लीकेशन ओपन कर कर और अपने फ़ोन को चार्ज में लगा दो तो आपका फ़ोन अब फास्ट चार्ज होगा ही, कोई भी एप्लीकेशन बैकग्राउंड में रन नहीं हो रहा है, ठीक है। तो ये काफ़ी कमाल का जो है वो ये सेटिंग है। अब यहाँ पर अगला जो सेटिंग है, फिफ्थ नंबर वाला जो सेटिंग है, वो आपको जस्ट इसी के ऊपर मिल जाता है। ये क्या है, डोंट कीप एक्टिविटीज। यहां पर destroy every activity as soon as the user leaves it, clear यहां पर लिखा हुआ है। ये आपका सेटिंग जो देख रहे हो ना, आपके फोन को फास्ट चार्ज करने में काफी ज्यादा हेल्प करेगा ये सेटिंग डोंट कीप एक्टिविटीज। अब यहां पर यहां पर मैंने इसे ऑन कर दिया। अब ऑन करने के बाद क्या होगा कि अगर मैं अपने फोन को यहीं से बंद कर देता हूं, देखिए यहां पर मान लीजिए कि मैं इस सेटिंग को यूज कर रहा था या फिर मान लीजिए कि मैं यूट्यूब को यूज कर रहा था और मैं अपने फोन को इस तरह से मैं लॉक कर कर और फोन को चार्ज में लगा दिया, तो अब हमारा जो बैकग्राउंड में जितना भी एक्टिविटीज हो रहा था हमारे फोन के अंदर वो सारा बंद हो गया है। जैसे ही मैं अपने फोन को लॉक कर दूंगा वैसे ही सारा एक्टिविटी बंद हो जाएगा, सिर्फ लॉक करते के साथ ही। अगर मैं यहां पर ऑन किया हूं तो यहां पर सारा ये जो एप्लीकेशन है ये रन हो रहा है, अभी चल रहा है, ठीक है। अगर मैं इस सेटिंग को अगर बंद कर देता हूं और बंद करने के बाद यहां पर जो आप सेटिंग देख रहे हो डोंट कीप एक्टिविटीज, अगर मैं इसे बंद कर कर और अपने फ़ोन को अब चार्ज में लगाऊंगा तो हमारा फ़ोन स्लो चार्ज होगा, क्योंकि वो एप्लीकेशन चल रहा है। ठीक है, मैंने बंद कर दिया फ़ोन को, लॉक कर दिया, फिर भी वो एप्लीकेशन चल रहा है। तो अब यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको क्या करना है, यहाँ पर इसे ऑन कर देना है। इसे ऑन करने के बाद अब अपने फ़ोन को उसी एप्लीकेशन पर रोक कर और अपने फ़ोन को लॉक कर कर चार्ज में लगा दो। कोई भी एप्लीकेशन आपके फ़ोन के बैकग्राउंड में रन नहीं होगा, कोई भी एक्टिविटी नहीं होगा, जिसके बाद आपका फ़ोन फास्ट चार्ज होने लगेगा। ठीक है, ये आपको जो है वो पांचों सेटिंग करना है। और साथ ही साथ मैं आपको एक बोनस ट्रिक बता देता हूं, अगर आप अपने फोन को फ्लाइट मोड ऑन कर कर और चार्ज करोगे तो और ज़्यादा फास्ट चार्ज होगा। ठीक है, ये जो फ्लाइट मोड आप देख रहे हो, ये फ्लाइट मोड आप जो देख रहे हो, इसे अगर आप ऑन कर कर और अपने फ़ोन को चार्ज करोगे तो काफ़ी जो है वो फास्ट चार्ज होगा। तो ये बोनस ट्रिक था। बाकी ये पांचों जो मैंने आपको बताया वो सेटिंग आप जरूर करना। आपका जो फ़ोन है वो 30 से 40 मिनट के अंदर में 0 से 100% चार्ज हो जाएगा। उम्मीद करता हूं video पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ।